Welcome back बच्चों, study Time 11 में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज आपको हम जंतु ऊतक के बारे में बताएंगे। जंतु ऊतक क्या होता है। जंतु ऊतक मतलब क्या हुआ कि जंतुओं के शरीर में मूल रूप से चार प्रकार के ऊतक पाए जाते हैं। देखो, ऊतक का मतलब क्या हुआ, कोशिकाओं का समूह। कोशिकाओं का समूह जो होता है ऊतक कहलाता है। अब जंतुओं के शरीर में जो कोशिकाओं का समूह होगा वो जंतु ऊतक होगा। तो जंतु ऊतक कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के। देखिए, epithelial, connective tissue, epithelial tissue, connective tissue, muscular tissue, nervous tissue. देखिए, एपिथेलियल ऊतक को हम उपकला भी कहते हैं, उपकला ऊतक, ठीक। और connecting tissue को संयोजी ऊतक, muscular tissue को पेशी ऊतक, nervous tissue को तंत्रिका ऊतक। बच्चों, एपिथेलियल जो टिश्यू होता है, उपकला ऊतक जो होता है, जंतुओं के समस्त अंगों पर बाहरी से बाहरी एवं भीतरी संरक्षणात्मक आवरण बनाने वाला जो ऊतक होता है वो epithelial tissue होता है, ठीक है। जंतु का समस्त, जंतु के जो अंग होते हैं उन पर बाहरी आवरण और भीतरी आवरण, जो रक्षात्मक आवरण होता है, उनको बनाने वाला जो ऊतक है वो क्या कहलाता है? एपिथेलियम ऊतक कह-, कहलाता है। और इसका निर्माण तीन प्राथमिक जनन स्तर से होता है। पहला एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म। पहला एक्टोडर्म है, दूसरा मीजोडर्म है और तीसरा एंडोडर्म है। एक्टोडर्म क्या हो गया? बाहरी वाला। मीजोडर्म जो बीच का होता है और एंडोडर्म जो आंतरिक स्तर होता है, ठीक। इसकी कोशिकाएं आपस में सटी रहती हैं और एक सजीव आधार कला पर सधी रहती हैं, ठीक। जो जंतु को एपिथेलियल टिश्यूज़ हैं वो किससे बनी हुई हैं? कोशिकाओं के समूह से बनी हुई है ना। तो जो इसकी कोशिकाएं होती हैं वो कैसे होती हैं? पैक्ड होती हैं, आपस में सटी होती हैं और एक सजीव आधार कला पर सधी रहती हैं। आधार का कला का निर्माण जो होता है वो कोशिकाओं के द्वारा ही जो स्रावित होता है, मतलब सिक्रेशन होता रहता है म्यूकोपॉलीसैकेराइड का और संयोजी ऊतक के रेटिकुलर फाइबर से, रेटिकुलर फाइबर से होता रहता है, ठीक। जो आधार कला का निर्माण है वो किससे होता है बच्चों? जो ये कोशिकाएं, कोशिकाएं हैं एपिथेलियल टिश्यूज़ की, उनसे एक सिक्रेशन होता रहता है म्यूकोपॉलीसैकेराइड जिसको कहते हैं, और संयोजी ऊतक का जो सिक्रीशन होता है वो रेटिकुलर फाइबर होता है, तो इनसे मिलकर बनता है। चलिए देखिए एपिथेल, ये जंतु ऊतक के बारे में आपको हम एक बार वैसे डायग्राम के थ्रू भी समझाएंगे। देखिए जो ये जंतु ऊतक है वो दो भागों में डिवाइडेड है, ठीक है। जंतु ऊतक सॉरी चार भागों में डिवाइडेड है, पहले ही बताया था चार भागों में डिवाइडेड है। कौन कौन सा? कनेक्टिव टिश्यू, ठीक, कनेक्टिव टिश्यू, दूसरा क्या है epithelial tissue, और तीसरा क्या है muscular tissue, और चौथा है nervous tissue, ठीक, चौथा क्या है nervous tissue. अब देखिए आगे कैसे क्लासीफाई हो रहे हैं। जो कनेक्टिव टिश्यू हैं वो थ्री पार्ट्स में डिवाइड हो गए हैं। कौन कौन से? थ्री पार्ट्स में डिवाइड हो गए हैं, connective tissue proper, skeletal tissue और वैस्कुलर टिश्यू। बच्चों जो ये कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर है वो आगे चलकर थ्री पार्ट्स में डिवाइड होता है, एरियोलर टिश्यू, फाइब्रस टिश्यू और स्पेशलाइज्ड टिश्यू, ठीक। फिर इसी फाइब्रस टिश्यू को हम देखते हैं वो कितने भागों में डिवाइड हो रहा है, टू भागों में, टू पार्ट्स में डिवाइड हो रहा है, ठीक। White collagenous fibrous tissue, white collagenous fibrous tissue, दूसरा क्या है येलो इलास्टिक कनेक्टिव टिश्यू। यही येलो इलास्टिक कनेक्टिव टिश्यू क्या होता है, आगे चलकर पिगमेंटेड कनेक्टिव टिश्यू बनाता है, ठीक। अब बात करते हैं हम स्केलेटल टिश्यू की। तो स्केलेटल टिश्यू जो होता है वो थ्रू टू पार्ट्स में डिवाइड होता है, कार्टिलेज और बोन्स। muscular tissue जो होता है वो भी आगे चलकर टू पार्ट्स में डिवाइड होता है, जिसको हम कहते हैं ब्लड और लिम्फ। epithelial tissue जो हैं वो दो प्रकार की होती हैं, कवरिंग एपिथेलियम और ग्लैंडुलर एपिथेलियम। कवरिंग एपिथेलियम और ग्लैंडुलर एपिथेलियम। और muscular tissue जो होती हैं वो थ्री टाइप्स की होती हैं, अनस्ट्रिप्ड, स्ट्रिप्ड और कार्डियक, जिसको अनैच्छिक पेशियां कहते हो आप और ऐच्छिक पेशियां कहते हो। और कार्डियक क्या होती है, हृदय पेशियां होती हैं। चलिए आगे देखिए nervous tissue. nervous tissue में भी हम आगे पढ़ेंगे। अब फंक्शन क्या होता है एपिथेलियम का? फंक्शन देखिए, एपिथेलियम टिश्यूज जो होती हैं उनका मुख्य कार्य क्या होता है, शरीर और अंतरांगों की सुरक्षा करना। क्या होता है इनका मुख्य कार्य? शरीर और अंतरांगों की सुरक्षा करना और या भीतर स्थित ऊतकों की कोशिकाओं को जीवाणुओं, रोगाणुओं और इन सबके जो दुष्प्रभाव होते हैं, यानी कि हानिकारक पदार्थ है या चोट है, इनसे हमें बचाती है, ठीक है।
और श्वसन अंगों से गैसों का उत्सर्जी अंगों के द्वारा उत्सर्जी पदार्थों का आदान प्रदान भी किसके द्वारा होता है? epithelial tissue के द्वारा होता है। संवेदांगों की एपिथेलियम संवेदना ग्रहण करने का काम करती है और मेलानिन की उपस्थिति के कारण क्या होता है? त्वचा का रंग हमें दिखाई पड़ता है कि त्वचा का रंग कैसा है। मेलानिन जैसा होगा उतना ही अफेक्टिव स्किन का कलर होगा। और क्या कार्य है इसका? घाव भरने, पुनरुद्भवन की असीम क्षमता होती है। हाँ, घाव भरने, पुनरुद्भवन मतलब क्या हुआ? रीजनरेशन, रीजनरेट कर जाती है। ठीक। अच्छा, एग्जाम्पल क्या है बच्चों? Outer most layer of the skin, मतलब स्किन की बाहरी परत, स्किन की आंतरिक परत, सबके सुरक्षात्मक आवरण का जो रोल होता है वो किसका होता है? एपिथेलियम टिश्यू का होता है। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं, संयोजी ऊतक के बारे में देखते हैं। संयोजी ऊतक क्या होता है बच्चों? संयोजी ऊतक यानी कनेक्टिव टिश्यू। ये क्या होता है? यह मुख्यतः अंगों को और उनके स्थान पर, अंगों को और उन, वह उनके स्थान पर बनाए रखने और अन्य अंगों से जोड़ने का कार्य करता है। मतलब क्या हुआ कि अंग को एक जगह पे स्थिर रखेगा और दूसरे अंग से जोड़ने का कार्य करेगा। संयोजी ऊतक में अंतराकोशिकीय पदार्थ की मात्रा जो होती है वो कैसी होती है? बहुत अधिक होती है। यह लसदार, पारदर्शी और जेली के समान होती है और म्यूकोपॉलीसैकेराइड्स, प्रोटियोग्लाइकॉन और हाइलूरिक, हाइलूरोनिक एसिड और ऊतक द्रव से बने होते हैं। बच्चों अब इसका देखो ये किन किन चीज़ों से मिलकर बना होता है। पहला तो ये हो गया म्यूकोपॉलीसैकेराइड, दूसरा प्रोटियोग्लाइकॉन और तीसरा हाइलूरोनिक, हाइलोयूरोनिक एसिड और ऊतक द्रव से बने होते हैं। ठीक है, इनका फंक्शन क्या होता है? अंतरांगों का सुरक्षात्मक आवरण का काम करता है, रुधिर वाहिनियों और रुधिर वाहिनियों और कोशिकाओं के मध्य रासायनिक लेन देन का माध्यम बनता है और इंटरनल ऑर्गन्स को बाह्य आघातों से और दबाव से बचाता है, अंगों में चिकनाहट पैदा करता है और दृढ़ता प्रदान करता है, अस्थियों और पेशियों को परस्पर जोड़कर अंगों की गति प्रदान करता है और गमन में सहायता करता है। बच्चों यह रोगाणुओं, विषाक्त पदार्थों को नष्ट करके शरीर को सुरक्षा प्रदान करता है, जैसे एडिपोज, कार्टिलेज और ब्लड और बोन। ठीक, अब बात करेंगे हम muscular tissue के बारे में, यानी कि पेशी ऊतक के बारे में। इसकी उत्पत्ति कहाँ से होती है? भ्रूणी मेसोडर्म से होती है। इसका निर्माण लंबी, संकरी और संकुचनशील पेशी कोशिकाओं या पेशी तंतुओं से होता है। पेशी कोशिका में संकुचनशीलता तथा चालकता का गुण सुविकसित होता है। इसका यह गुण एक्टिव और मायोसिन प्रोटीन किसके द्वारा होता है? एक्टिन और मायोसिन प्रोटीन के सूक्ष्म तंतुओं के कारण होता है। ठीक है, इनका फंक्शन क्या है? पेशियों के कारण अस्थियां एवं उपास्थियां परस्पर मिलकर शरीर का ढांचा बनाती हैं। अंगों में गति एवं प्राणी को, प्राणी में प्रचलन होता है। भाई इसी के कारण, muscular tissue के कारण ही तो अंगों में गति होती है और प्राणी में प्रचलन हो पाता है। प्रचलन मतलब क्या हुआ? एक जगह से दूसरी जगह पे ये जा सकते हैं। और श्वसन अंगों द्वारा गैसों का आदान प्रदान होता है। शरीर में रक्त एवं लसिका का परिसंचरण होता है। हृदय में स्पंदन होता है। ठीक, तो ये था हमारा muscular tissue. अब हम बात करेंगे nervous tissue के बारे में, यानी कि तंत्रिका तंत्र के बारे में। मस्तिष्क जंतुओं के केंद्रीय तंत्रिका तंत्र का नियंत्रण केंद्र होता है। अब अगर आपसे पूछा जाए जंतुओं के केंद्रीय तंत्रिका तंत्र का नियंत्रण केंद्र कौन क्या होता है, तो आप खट से बताओगे मस्तिष्क होता है। तंत्रिका तंत्र, तंत्रिका तंत्र में तंत्रिका ऊतक जो होता है वो तंत्रिका तंत्र में संगठित कोशिकाओं के समूह के लिए शब्द है, जो अंग प्रणाली है जो शरीर के विभिन्न हिस्सों से शरीर के आंदोलनों को भेजता रहता है और संकेतों को नियंत्रित करता है। और क्या करता है? शरीर के कार्यों को नियंत्रित करने में उनकी बहुत बड़ी भूमिका होती है। ठीक, देखिए तंत्रिका तंत्र।